नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। एक बहुत बड़ी खुशखबरी आप सभी के लिए है। ईएमआरएस एग्जाम पे जो स्टे लगाया गया था नैनीताल देहरादून से कुछ लोगों के द्वारा, लगभग चार इसमें लोग थे जो, जिन्होंने क्या किया था, एक याचिका दायर, दायर की थी कि इस एग्जाम में कहीं ना कहीं ये सोसाइटल स्टेट लेवल का मामला है, तो जो सेंटर गवर्नमेंट है वो इसको कंडक्ट नहीं करा सकती है। और इसके चक्कर में इस एग्जाम में क्या किया गया था, वहां के जो हाई कोर्ट था वो स्टे लगा दिया था कि 17 अक्टूबर की नेक्स्ट सुनवाई तक इसके सारे प्रोसेस बंद कर दिए जाएंगे। यही कारण था कि आपका जो करेक्शन विंडो था वो भी नहीं ओपन हो रहा था। आपकी एग्जाम डेट जो पहले 7-8 अक्टूबर और 14-15 अक्टूबर में सुनाई दे रहा था, एग्जैक्ट डेट नहीं थी बट सुनाई सभी को दे रहा था और हमें भी कहीं ना कहीं पता ये लगा था कि ऐसे में हो सकता है, उस पर भी कहीं ना कहीं प्रभाव डाला। बट अभी अभी क्या अभी अभी इस पे एक खबर आई है और वो मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ। In the high court of Uttarakhand Nainital ने क्या कहा है, स्पेशल अपील नंबर 331 ऑफ 2023 26 सितंबर 2023 की ये पीडीएफ है और इसमें यह बताया गया है कि national education society for tribal student and other और versus Chandramohan Sharma and other जो रिस्पोंडेंट हैं, एपेलेंट्स जो है वो एनएसईटी है। उसके बाद देखा जाए तो यहाँ पे स्पेशल अपील 334 2023 और भी लोगों ने किया था, जिसमें फिर से एनईएसटीएस के खिलाफ हुआ था और इस बार सचिन चमोली एंड अदर्स थे रिस्पोंडेंट। और इन सब का कहना यह था कि जो the court made the following common judgment, उस समय जो जजमेंट दिया था उसको पहले मैं पढ़ दूं। The present special appeals are directed against the order dated 12/9/2023 passed by the learned single जज in writ petition SS numbers 1414 of 2023 and 1427 of 2023 preferred by the respondent number ये ये तमाम पत्रावलियों के उस पर उन्होंने बताया है और ये बोला था कि 17/8/2023 को एक सुनवाई की थी। सुनवाई ये की थी कि जब तक अगली सुनवाई मतलब 17/10/2023 तक अगली सुनवाई नहीं हो जाती है तब तक जितना भी एग्जामिनेशन प्रोसेस है, सिलेक्शन प्रोसेस है, pursuant to online advertisement annexure 18 to the writ petition be stayed, मतलब कि ये क्या हो जाएगा, सिलेक्शन प्रोसीजर सारी की सारी जो चयन प्रक्रिया है वो क्या हो गई थी, स्टे लग गया था, रोक दी गई थी वहीं के वहीं पे। अभी क्या है कि the appellant national education society for tribal student जिसे एनईएसटीएस बोला जा रहा है, had initiated the recruitment process for filling of online application form for EMRS staff selection exam ESSE 2023। क्यों? क्योंकि the writ petitioner respondent number 1 to 4 are serving as contractual employees. इन्होंने ये कहा है कि अभी इस प्रक्रिया को फिर से चालू की जाएगी क्योंकि जिन्होंने यहाँ पे पिटीशन डाला है, जिन्होंने याचिकादारी है, जो पिटिशनर्स हैं, उनका वो क्या है, वो एक कॉन्ट्रेक्चुअल एम्प्लॉय है और जो ये वैकेंसी निकाली गई है वो कॉन्ट्रेक्चुअल एम्प्लॉयज पे कोई इफेक्ट नहीं डालेगी। कहने का मतलब ये कि ये किसका स्टेट का केस है, ये किसका केस है, ये स्टेट का केस है, स्टेट सोसाइटी का केस है कि वो अपने यहाँ किसी कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट पे रख रहे हैं, संविदा पे रख रहे हैं या किसी भी उस पे रख रहे हैं। हमने तो जब अधियाचन लिया, हमें जितनी रिपोर्ट आई कि भाई इतने पद यहाँ पे खाली हैं, उतने पे हमने वैकेंसीज निकाली है। अब जब वहां पे वो पहले ही कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे रखे थे तो उस पद को अधियाचन में दिया ही नहीं गया। मतलब कि अगर नए बच्चे सेलेक्ट होके आएंगे तो जो कॉन्ट्रैक्चुअल पे टीचर हैं उनको हटाए नहीं जाएंगे, उनको हटाए बिना बाकी जो बच्चे होंगे रिक्रूट होंगे उनको क्या कर दिया जाएगा, उनको चयनित कर लिया जाएगा। और यही इसमें लिखा गया है, the writ petitioner respondent number this चार थे, are serving as contractual employees at Eklavya model residential school Kalsi district Dehradun में थे। They challenged the advertisement issued by the appellant herein on the ground that the appellant was not the authority to make the recruitment. मतलब कि NSETS का ये अथॉरिटी नहीं था कि रिक्रूटमेंट कर पाए, ये स्टेट लेवल सोसाइटी का काम है, which was authorized to make recruitment in terms of clauses 9(3)E and F of the new guideline issued in 2020, 2020 में जो गाइडलाइन आया था इसके आधार पे जो ये स्टेट सोसाइटी है वो रिक्रूटमेंट कर सकती है, इनका कहना ये था। बाद में एपेलेंट अपने जवाब में क्या कह रहा है, जो EMRS अपने बचाव में क्या कह रहा है, appellant filed their counter affidavit, उन्होंने एक काउंटर एफिडेविट डाला है along with an application to seek vacation of the stay granted by this court against the recruitment process, कि जो ये लोग चाह रहे हैं उस सीट को वैकेंट ही रहेगी, उसको नहीं भरा जाएगा। The stand taken by the appellant in their counter affidavit inter alia is that the recruitment process in question is not being made in is not being हाँ sorry is not being made in respect of post held by the respondent. जो respondent कोर्स ले रखे हैं उन पे ये क्या किया जाएगा, उनकी जगह नहीं ली जाएगी। In paragraph number 14 of the counter affidavit the stand taken by the appellant is as follows. Appellant क्या कह रहा है उस बात को सुनो ध्यान से, ये आपके लिए ज्यादा जरूरी है और यहीं पे पूरा सार है, आपको ये ना लगे कि ये मैं कह रहा हूं, ये कौन कह रहा है, ये EMRS कह रहा है। क्या कह रहा है, कह रहा है कि that the content of para 25 of writ petition to make the matter abundantly clear, it is submitted that presently NESTS would not post would not post any teacher against the post occupied by these 28 contractuals in Uttarakhand. Uttarakhand में ऐसे 28 टीचर हैं जो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे वर्क कर रहे हैं, NSESTS जो EMRS में वैकेंसी है सिलेक्शन के बाद इन पदों पे नहीं भरी जाएगी। These post are remain vacant for these contractual teachers. As of now NESTS has not published the post held by contractual teachers as they are engaged by state. उन्होंने इसके लिए क्या किया, उसको जो पद में जो इतनी वैकेंसी आई है उस वैकेंसी में ये 28 पद है ही नहीं, वो 28 पद उन्होंने छोड़ के निकाला है, क्योंकि ये किसका केस है, because the contract of teacher is with the state society. ये स्टेट सोसाइटी का कार्य है। NESTS has nothing to do with their continuation और डिसकंटिन्यूएशन। NESTS उसके लिए जिम्मेदार नहीं है कि स्टेट उसे कॉन्ट्रैक्ट पे रखती है या उसे फुल सर्विस पे रखती है, ये अब स्टेट सोसाइटी का अपना काम है। हमने तो इस 28 पद को छोड़ के वैकेंसी निकालनी है। और भाई जब उसने ये कह दिया तो भाई तुम कॉन्ट्रैक्ट पे हो, तुम्हारी नौकरी नहीं जा रही है, हमें अपना सिलेक्शन करने दो, ना तुम परेशान हो ना हम परेशान हो, किस बात की लड़ाई किस बात का झगड़ा। और इसलिए पूरा का पूरा मैसेज क्या कर दिया गया, डिस्पोज कर दिया गया। जो बहुगुणा थे उनके सीनियर, सारी चीजें अब इन्हें पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, मैं लास्ट में आपको पढ़ के बता दे रहा हूं कि in our view in that light there was no reason to continuous the interim relief granted to the writ petitioners in respect of the entire selection process. We therefore vacate the interim order dated 17/8/2023 and the order dated 17/10/2023 passed by the learned single judge while making it clear that the NESTS shall remain bound by their stand as noted here in above in paragraph number 14 of their counter affidavit. बोला है कि अब हम इस पे कोई केस नहीं दर्ज करेंगे। अब NESTS को मतलब कि EMRS को जो उसने कहा है कि भाई इस सीटों पे हम वैकेंट छोड़ देंगे, भरेंगे नहीं, अगर वो ऐसा करता है तो यहाँ पे केस का कोई बात ही नहीं है, लड़ाई की कोई बात ही नहीं है। और उन्होंने कहा it goes without saying that the recruitment process may go on. क्या बोला कि रिक्रूटमेंट प्रोसेस क्या होगा, रिक्रूटमेंट प्रोसेस में गो ऑन, रिक्रूटमेंट प्रोसेस जैसे चल रहा था वैसे चलेगा, but the same will be subjected to the final decision in the writ petition. लेकिन जो फाइनल डिसीजन होगा रिट पिटीशन में उस पे होगा। तो फाइनल डिसीजन क्या है, यही है, the special appeals are disposed of. क्या हो गया, जो स्पेशल अपील था वो DISPOSED OFF कर दिया गया और फॉरसेट टर्म के आधार पे pending application if any also stand disposed of. अगर कोई और भी एप्लीकेशन डालने का प्रयास कर रहा होगा तो वो भी क्या किया गया, वो भी रद्द कर दिया गया, खारिज कर दिया गया। और ये विपिन सांघी चीफ जस्टिस राकेश थपलिया जी जो जस्टिस है, इन्होंने कहा है, 26 सितंबर की रिपोर्ट है और उम्मीद है एक राहत की सांस आप लोगों ने लिया होगा कि EMRS की तमाम वैकेंसी जिसके लिए आप महीने से तैयारी कर रहे हो, दो महीने से, अब अपनी ताकत और लगा दीजिए कि अब आपकी ये तो अच्छी बात है कि आपको थोड़ा समय मिल गया, इनकी वजह से इनको थोड़ा सा हम लोग धन्यवाद करेंगे कि 60-65 दिन में जो पेपर होना था, हमारी तैयारी शायद कच्ची आधी अधूरी रह जाती, उसके लिए थोड़ा सा समय दे दिए। तो इन चार महोदय को थोड़ा हमारे लिए देवता समान हो गए हैं, जो हमें भी समय मिल गया, आपको भी समय मिल गया थोड़ी तैयारी अच्छे करने के लिए। लेकिन अब पूरी ऊर्जा लगा दीजिए, अच्छे से पूरी तैयारी जम के कर लीजिए। अगर अभी भी आप तैयारी करना स्टार्ट कर दोगे, थोड़ा थोड़ा पढ़े हो, तो भी आपके सिलेक्शन के बहुत अच्छे चांस हैं। तो मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा, Pariksha Plus ऐप डाउनलोड करिए, सारी इंफॉर्मेशन आपको वहां से मिलेगी। कोई और बात हमसे पूछनी है तो कमेंट बॉक्स में पूछिए। चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए और वीडियो पाके, खबर पाके खुश हो गए हो तो एक लाइक जरूर अवश्य करिएगा। फिर मिलते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, बहुत बहुत आभार।